नागरिक्ता संशोधन कानून के विरोध में हुई हिंसा के आरोपियों से वसूली के लिए लगे होर्डिंग्स पर अब राजनिती शुरू हो गई है इन होर्डिंग्स के जवाब में पहले सपा ने पूर्व सांसर चिन्म्यानिन और पूर्व विधाय कुल्दीप सेंगर के पोस्टर लगाकर इने परदेश की बेट्यू का आरोपी बताया था अब कॉंग्रेस भी इस पोस्टर वार में कुद गई है वसूली के लिए लगे सरकारी होर्डिंग्स पर कॉंग्रेस की ओर से पोस्टर लगाया गया है इसमें मुक्यमंतरी योगी अदितेनात और मुक् सब्सक्राइब रहे राजियो मंतरी चिन्मियानंद की फोटो वाले बैनर लगवाए हैं ये बैनर योगी सरकार द्वारा लगाए गई वसूली वाले बैनर पोस्टर के बागल में लगे हैं हालाके पुलिस ने शुकरवार सुबह तक सभी बैनर पोस्टर को हटा दिया उन में लोगों के 88,62,567 रुपे के नुकसान की भरपाई कराने के बाद कही गए थी मामले में हाई कोट ने स्वतह संग्यान लेते हुए आरोप्यों के बैनर पोस्टर 16 मार्ट से पहले हटाने का आदेश दिया था यूपी सरकार ने हाई कोट के पहले फैसले को सुप्रीम को कोट ने पोस्टर के हटवाने के फैसले पड्रोक लगाने से इंकार कर दिया था जस्टिस यू यू ललित और जस्टिस अनुरूद बोस की विकेशन बेंच में इस मामले में सुनवाई हुई इस दुरान कोट ने योगी सरकार से पूछा कि किस कानून के तहत आरूपयों क होडिंग से लगवाए गए अब तक ऐसा कोई प्रागधान नहीं है जो इसकी इजासत देता हूँ इस मामले में अगले हपते तक नई बेच सुनवाई करेगी ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइप, शेर और सुब्सक्राइब करें थान्यवाद क्वेट एंटर्प्राइब